तो इस अध्याय के अगले अनुभाग में अब हम पढ़ेंगे दो दसमलब एक। जलि यो विलयन में अमल याक शारक का क्या होता है। चली ये विलयन में अमल ये क्षारक का क्या होता है अभी तक हमने सिखा कि जो हमारे अमल होते हैं उनमें भी आयन बनते हैं और क्षारक हैं उनमें भी आयन बनते हैं लेकिन ये आयन बनते कब हैं जब इनको जल में खोला गया होता है अगर हमारे पास यह solid सबस्था में है तो यह आयनों में तूटते हैं जब जल में खोला है लेकिन जब solid थो सबस्था में है तो आयन नहीं तूटेंगे आयन नहीं बनेंगे इसमें जैसे अमल है HCl अगर यह solid है तो यह आयन नहीं तूटेंगे H बंचाज पोजिटिव और कलोरीन बंचाज नेगिटिव दो आए ना इसमें, एक पोजिटिव और एक नेगिटिव अब इसको जल में खोला है, तब यह तूटेंगे, अदरवाइस नहीं वैसे एक शार्क में होता है, NaOH इनके पास Na बंचाज पोजिटिव और OH बंचाज नेगिटिव देखिए, यहाँ पर जो अमल की बात हम कर रही हैं, इसमें क्या होगा? इसमें जो हाइड्रोजन है, यह अलग हो जाएगा, कलोरीन अलग हो जाएगा और जल के अनू के साथ यह हाइड्रोजन मिल जाएगा, और H3O बंचाज पोजिटिव बन जाएगा तो जल में अमल H3O आएन, हाइड्रोणियम आएन बनाते हैं, या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, H1 चाज पोजिटिव एक्कोस एक्कोस का मतलब है water, water के साथ एक हाइड्रोजन जूड़ गया है, तो H3O प्लस हाइड्रोणियम आएन बन गया है, या इसको हाइड्रोजन आएन बोल सकते हैं, इसको हाइड्रोणियम आएन बोल सकते हैं तो यहाँ पर हमने सीखा कि जल की उपस्थिती में ही यह आएन बनेंगे, जल की अनुपस्थिती में आएन नहीं बनते, जल की अनुपस्थिती में यह आएन प्रिथक नहीं होते, तो यह हम यहाँ पर हमने सीखा है, जैसे HCl है हमारे पास, HCl इसको हमने जल में डाला घोल दिया तो हमारे पास क्या बना एक H3O आएन बना है और Cl बंचाज नेगटिव बना है क्यासे जो HCl का H बंचाज पोजिटिव है तो ये जो Cl नेगटिव है ये तो अलग हो गया है ये H अलग हो गया है ये इसके साथ जुड़ा है तो इन दोनों के जुड़ने से ये बना है और इसका Cl अलग हो गया है तो इस प्रकार ये Hydronium आएन बना है जल के आणों के साथ इस Hydrogen के जुड़ने से तो अब आपने याद रखनी है कि अमल जल में Hydrogen आएन एकोस लिखना साथ में या Hydronium आएन लिखना है उत्पन करते हैं और क्षारक हर अमलोग उत्पन करेगा अगर HCl है तो negative आएन कलोराइड आएन होगा अगर H24 है तो negative आएन सलफेट आएन होगा HCl में Cl होगा, Nitric Acid में NO3 होगा लेकिन समानता क्या है सभी अमलोग में कि Hydronium आएन या Hydrogen आएन जरूर निकलेगा उसी तरह शारक में OH- नेगटिव आएन जरूर निकलेगा सबसे फ़ले हम एक टेस्ट्यूब में Sodium Chloride लेते हैं इस Sodium Chloride में हम Concentrated Sulfuric अमल डालेंगे ओपर से कॉर्क को कॉर्क से बंद करेंगे इसको उसके बाद एक delivery tube लेंगे इस तरह से आप देखेंगे इस test tube में bubbles निकलने स्टार्ट होगे इसका मतलब ग्यास बन रही है यहां पर यह ग्यास निकल रही है delivery tube से होते हुए इस गयास का परिक्षन हम करेंगे कि यह अमली है यह अक्षार की तो इसके लिए हम एक लिटमस पत्र साथ में इस delivery tube के एक मुह पर लगाएंगे इस अभी करिया में double displacement दोहरा विस्थापन हो रहा है देखिए H2SO4 में और साथ में हमने sodium chloride लिया है NACL तो क्या होता है H2SO4 में से hydrogen निकल कर chloride आएं के साथ जुड़ेगी और sodium chloride में से sodium निकल कर sodium यहां से निकल कर sulphate आएं के साथ जुड़ जाएगा तो बनेगा हमारे पास sodium sulphate और hydrogen chloride तो यह अभी के लिए यहां पर इस तरह से पूरी होती है तो HCl गैस के रूप में बाहर निकल रही है तो यह HCl आपको पता है अमल है तो क्या यहां शुष्क अवस्था में भी अमली यह गुण देगी इसका प्रिक्षिन लिटमस पत्तर द्वारा हम करेंगे यहां पर हमने ड्राई लिटमस पेपर लिया है ब्लू कलर का जो की रेड हो जाना चाहिए लेकिन यहां पर HCl गैस ही है देखिए इस पर कोई प्रभाब नहीं डाला इसका मतलब क्या है कि सुष्क वस्था में यह HCl अपने अमली यह गुण नहीं दिखा रही है अर्तात य यह आइन्स में डिसोशेट नहीं हो रही है तो अब अगर हम यही लिटमस पत्र को हम गिला करते हैं तो यह HCl जो ड्राई था अब वाटर जो हमने लिटमस पत्र पर डाला है उस वाटर के साथ रियक्त करेगा तो आइन्स में यह तोट जाएगा जिससे हाइडरोजन आइन बनने की वज़र से यहाँ अपने गुण दिखाएगा और यहाँ लाल हो जाएगा तो यहाँ पर लिटमस पत्र लाल हो गया है इसका क्या अर्थ है इससे स्पष्ट यह होता है कि शुष्क अवस्था में जो अमल है वो अपने आइन्स में नहीं तोटता है तो यहाँ अमल और क्लोराइडाइन या हैडोजन और सलफीडाइन में तूटेगा और तभी अपने गुणों को प्रतरशित करेगा अब देखिए जानने योगे कुछ बात हैं क्षारक की बात हम कर रहे हैं तो सभी क्षारक जल में नहीं घुल सकते याद रहे सभी क्षारक जल में नहीं घुलते जो खुल जाते हैं जो घुलनशील हैं गुलनशील किसमें जल में उन्हें हम क्षार कहेंगे क्षार जो जल में घुल जाते हैं यह क्षार हैं और यह कड़वे और चिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचिपचि अब देखिए हमें इतना तो पता चल गया कि अमल से आयन बन रहा है और खशारक में तो जब इन दोनों की अभिक्रियाएं होती हैं उदासिनी करण अभिक्रिया में हमने देखा तो इन से निकलने वाले जो हड्रोजन और ओच हड्रोपसड आयन मिलकर जल का निर्मान करते है दोनों के मिलने से जल बनता है बाकी इनके जो दूसरे अमल का जो नेगटिव आयन है और खशार का जो पॉजिटिव आयन है वो मिलकर किसी लबन का निर्मान करते हैं मालो यहाँ पे सोडियम हैड्रोक्षाइड था ने वाच तो वह चला लग हो गया था सोडियम लबन में और अगर अगर यह इस तरह से अगर माल लीजिए अमल जो है सल्फिरिक एसिड है तो लबन बनेगा अनेटोस्तोफोर अगर यह है तो बनेगा अनेटोस्तोफोर अगर यह है तो बनेगा अनेटोस्तोफोर है तो बनेगा अनेटोस्तोफोर है तो जो नेगटिव आयन है यह क्षार के positive आयन के साथ जुड़कर लबन का निर्मान कर रहे है तो इस प्रकार आपने देखा होगा कि उदासीनी करण अभिक्रिया होती है तो जो free hydrogen और hydroxide आयन थे वो मिलकर जल का निर्मान कर रहे थे तो इसमें ना तो hydrogen आयन रहे कर जल का निर्मान कर रहे है अब free आयन अगर नहीं बचे है तो ना तो ये अमली है ना ये ख्षार किया है तो इस अभिक्रिया को उदासीनी करण अभिक्रिया हम कहते हैं जो अमल और ख्षार की आपस में होती है उदासीनी करण तो उमीद है आज आप समझगे कि उदासीनी करण क्यों कहा गया इस अभिक्रिया को और हमें यह जानना है कि जो अमल होते हैं वो घुली अवस्था में hydrogen आयन मनाते हैं और ख्षार क्षार को अच्च आयन मनाते हैं और जब ये दोनों आपस में मिलेंगे तो जल का निर्मान होगा तो फ्री आयन खतम हो जाएंगे तो इसलिए उदासीनी करण अभिक्रिया इसको कहा जाएगा तो हमारा अगला अनुभाग है अमलियक शार्क में जल मिलाने पर क्या होता है देखते हैं जल मिलाने पर क्या होगा सबसे पहले हम एक्टिविटी करेंगे 2.1.0 इसमें हम 10 ml जल लेंगे और जल में हम सल्फियूरिक कंसेंट्रेटेड सांद्र H2SO4 सल्फियूरिक अमल धीरे धीरे बून बून करके डालेंगे फिर देखेंगे कि जो पर्खनली हमने ली जिसमें ये सल्फियूरिक हमने डाला उसको हाथ लगा कर देखेंगे तो आप देखेंगे कि ये गरम हो जाती है तो आप बताएं ये गरम क्यों होई जल और सल्फियूरिक मल के बीच जब अभीक्रिया होती है तो यह एक उश्मा क्शेपी अभी क्रिया है उश्मा निकल रही है इसमें इसलिए ये अपने आसपास के बातवरण को गरम कर देती है तो इसलिए हमें ये गरम होती हुई प्रतीत होगी क्योंकि या उश्मा क्षेपी अभी क्रिया है इसमें जब हम सोडिम हैड्रोकसाइड के साथ ये तो अमल के साथ किया अगर क्षारक के साथ भी हम ये ही अभी क्रिया करें और कंसंट्रेटिड एन ए ओच्सोडिम हड्रोकसाइड क्षारक लें तब भी यह अभी क्रिया उश्मा क्षेपी है तब यह गरम हो जाएगी और यहां पर ध्यान रखने बाली बात क्या है कि हमने पहले जल लिया उसमें बूंद बूंद करके अमल या क्षारक डाला है ये बूंद बूंद करके अमल या क्षारक बूंद बूंद करके इस परकनली में डाला है तो इससे एसा क्यों किया हमने उ्ल्टा नहीं किया हमने سلف 뛰uric अमल नहीं लिया पहले और उस में जल डाला ऐसा नहीं किया यह घातक हो सकता है क्यों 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 बहुत ज्यादा ओश्मा उत्पन करेगी अभिक्रिया अगर हम जल को डालेंगे सलिफीयरिक एसिड में तो जो सकता है आपके ऊपर गिर सकता है आपको नुकसान पहुंच सकता है इस अभिक्रिय में क्या हो रहा है हमने लिया है पहले ही पाने तो जब हम हम एच्टोस सफुर बूंद बूंद करके डालेंगे तो थोड़ थोड़ी ऊश्मा निकलेगी जो इस जल के कणों के बीच समा और अगर बहुत ज़्यादा जल एकदम डाल देते हैं तो यह जो कंटेनर है उस कुश्मा की वज़ा से तूट सकता है और आप पर छींटे लग सकते हैं अमल के जिससे आपको नुकसान पहुंच सकता है तो इस परकार H2SO4 या N2H में जब जल मिल गया तो इसमें प्रती इकाई या तो हईडरोजन आएन की सांधरता में कमी आ जाएगी अगर क्शारक होगा तो OH आइन की सांधरता में कमी आ जाएगी अब देखिए यह मेरे पास है Sulfuric Acid, इसमें माली जी इतने क्षेत्र में हमारे पास Hydrogen-Ayn है 1000, अब हमने इसको इतने सारे पानी में मिला दिया, तो यह 1000 आईन इस सब में बिखर गए. अब इतना एरिया अगर हम अब देखिए इसमें है हाइड्रोजन आयन इतने सारे माली जी हजार हैं इतने एरिया में जब इसको इतने पानी में मिला देंगे तो ये हजार आयन बिखर जाएंगे और हजार आयन अब इतने एरिया में हम देखेंगे तो हजार आयन तो सब सांदरता में कमी आ जाएगी। इतने एरियां में कम हो जाएगी। दो सो तो कम हो कोंगे तो इस तरह से हैट्रोजन आएन कैंसेंट्रिशन में कमी आएगा। उफ इस उयरियां की सांदर'tा में कमी आ जाती है इस प्रक्रिया को हम कहेंगे तनुकरन जल मिलाने से ख्षारक या अमल में जल मिलाने से प्रती इकाई आयतन में हाइड्रोजन आएन या हाइड्रोकसाइड आएन में कमी आ जाती है जिसे अमल या ख्षारक का तनुकरन कहा जाता है इसे याद करने का प्रियास करेंगे आप इसे समझने का भी प्रियास करो कि यहां मैंने क्या समझाया है